ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा विरचित Sri Ramcharit Manas के अयोध्या कांड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब महाराज दशरथ जी कैकेयी से मिलने आए हैं। अब आगे क्या हुआ देखेंगे। कोपभवन सुनि सकुचेउ राऊ, भय भस अगहुड़ परई न पाऊँ। सुरपति बसई बाह बल झाँके, नरपति सकल रहहि रुक ताके। सो सुनि तिय रिस गयउ सुखाई, देखहु काम प्रताप बड़ाई। सूल कुलिसी असि अंगव निहारे, ते रतिनाथ सुमन सर मारे। सभय नरेसु प्रिया पहि गयऊ, देखि दशा दुख दारुण भयऊ। भूमि शयन पट मोट पुराना, दिए डारि तन भूषण नाना। कुमतिहि कसि कुबेषता फाबी, अन अहिवातु सूच जन बाबी। जाई निकट नृप कहु मृदु बानी, प्राण प्रिया केहि हेतु रिसानी। केहि हेतु रानी रिसानी, परसत पानि पतिहि निवारई। मानुः सरोष भुवंग भामिनि, विषम भांति निहारई। दोउ बासना रसना दसन बर मरम ठाहरु दिखई। तुलसी नृपति भवतभ्यता बस काम कौतुक लेखई। बार बार कह राव सुमुखी सुलोचनि पिक बचनी। कारण मोहि सुनावु गज गामिनी निज कोप कर। देखिए, अब दशरथ महाराज कैकेयी से मिलने आया। अब आने के बाद क्या हुआ? कोपभवन सुनि सकुचेउ राऊ, भय बस अगहुड़ परई न पाऊँ। सुरपति बसई बाह बल जाके, नरपति सकल रहा है रुक ताके। देखिए, कोप भवन का नाम सुनते ही राजा बिल्कुल ऐसे हो गए कि सहम गए डर के मारे उनका पांव आगे को नहीं पड़ता है। देखिए अब दशरथ जी कैसे हैं, स्वयं देवराज इंद्र जिनकी भुजाओं के बल पर सारे राक्षसों से निर्भय होकर बसता है, और संपूर्ण राजा लोग जिनका रुख देखते ही रहते हैं। लेकिन ऐसे महाराज की क्या स्थिति है, अब देखें। सो सुनी तिय रिस गयब सुखाई, देखहु काम प्रताप बड़ाई। सूल कुलसी असि अंग विना अंग निहारे, ते रतिनाद सुमन सर मारे। वही राजा दशरथ स्त्री का क्रोध सुनकर सूख गए। कामदेव का प्रताप और महिमा तो बताने की क्या आवश्यकता है। जो त्रिशूल, वज्र और तलवार आदि की चोट अपने अंगों पर सहने वाले हैं, वे रतिनाथ कामदेव के पुष्प बाण से मारे गए। सभई नरेसु प्रिय पहि गयऊ, देखि दशा दुख दारुण भयऊ। भूमि शयन पट मोट पुराना, दिए डारि तन भूषण नाना। राजा डरते डरते अपनी प्यारी, मतलब सबसे प्रिय महारानी कैकेयी के पास गए। उसकी दशा देखकर उन्हें बड़ा ही दुख हुआ। कैकेयी जमीन पर पड़ी हैं, पुराना मोटा कपड़ा पहने हुए हैं, शरीर के सारे आभूषणों को उतार कर फेंक दिया है। कुमति ही कसि कुभेषता फाबी, अन आहिवात सूच जन बाबी। जाई निकट नृप कह मृदु बानी, प्राण प्रिया के ही हेतु रिसानी। देखिए उस दुर्बुद्धि कैकेयी को यह कुवेशता कैसे फब रही है, मतलब देखिए दुर्बुद्धि अब कैकेयी भी इसमें आकर ऐसे तैयार बिल्कुल एकदम ठीक नहीं, मतलब वस्त्रों का बिल्कुल ठीक नहीं है, मानो भावी विधवापन की सूचना दे रही हो। इसका मतलब आने वाले जो कष्ट समय अभी भी दिखा रहे हैं। राजा उसके पास जाकर कोमल वाणी से बोले, हे प्राणप्रिय, किस लिए रूठी हो? के ही हेतु रानी रिसानी, परसत पानी पत ही निवारई। मानुः सरोष भुवंग भामिनी विषम भांति निहारई। दोव वासना रसना दसन बर मरम ठाहरो दिखाई।
तुलसी नृपति भव भवतभ्यता बस काम कौतुक लिकई। हे रानी, देखिए कैकेयी से पूछ रहे हैं कि हे रानी किस लिए रूठी हो। यह कहकर राजा उसे हाथ से स्पर्श करते हैं तो वह उनके हाथ को हटा देती हैं और ऐसे देखते हैं कि मानो क्रोध में भरी हुई नागिन क्रूर दृष्टि से देख रही हो। दोनों वरदानों मतलब वासनाएं उस नागिन की दो जीभें हैं और दोनों वरदान दांत हैं, वो काटने के लिए मर्मस्थान देख रही हैं। यहाँ तुलसीदास जी कहते हैं कि देखिए राजा दशरथ होनहार के वश में होकर इस प्रकार हाथ झटकने और नागिन की भांति देखने को कामदेव की क्रीड़ा समझ रहे हैं। अभी भी इसके अंदर जो दुष्ट है, जो इच्छा है, अभी तक वो तो नहीं समझ पाए हैं। बार बार कह राव सुमुखी सुलोचनी पिक बचनी, कारण मोहि सुनाव गजगामिनी निज कोप कर। राजा बार बार कह रहे हैं, हे सुमुखी, हे सुलोचनी, कोकिल बयनी, हे मृगनयनी, हे गजगामिनी, मुझे अपने क्रोध का कारण तो कम से कम बताओ। अब इसी पद का संक्षेप में मैं अर्थ बताना चाहता हूँ। जैसे दशरथ जी कोप भवन का नाम सुनते ही एकदम डर गए हैं, भय के मारे उनके पांव आगे को नहीं पड़ते हैं। देखिए ऐसे दशरथ महाराज हैं जिनकी भुजाओं के बल पर स्वयं देवराज इंद्र बसते हैं। सभी राजा लोग जिनका रुख देखते रहते हैं, वही राजा दशरथ आज एक स्त्री का क्रोध सुनकर सूख गए हैं। कामदेव की महिमा और बल प्रताप तो देखिए, जो योद्धा त्रिशूल, वज्र और तलवार आदि की चोट को अपने अंगों पर सह लेते हैं, वे भी रतिनाथ कामदेव के पुष्प बाण से मारे गए। राजा दशरथ जी डरते डरते अपनी प्रिया कैकेयी के पास गए। उसकी दशा देखकर उन्हें घोर दुख हुआ। उन्होंने देखा कि कैकेयी जमीन पर पड़ी है, पुराना मोटा कपड़ा पहने हुए हैं, शरीर के नाने नाना आभूषणों को उतार कर फेंक दिया है इधर उधर। <clears throat> इस दुर्बुद्धि को वह कुवेश कैसा फब रहा है, मानो होनहार उसके आने वाली विधवापन की सूचना दे रहा हो।
राजा उसके निकट जाकर कोमल वाणी से बोले, हे प्राणप्रिय, तुम किस लिए रूठी हो, ये तो कम से कम बता दो। देखिए अब पूछ रहे हैं, हे रानी तुम किस लिए रूठी हो। यह कहकर राजा उसे हाथ से स्पर्श करते हैं तो वह उनके हाथ को झटक देती हैं और इस तरह देखते हैं कि मानो कोई क्रोध में भरी हुई नागिन क्रूर दृष्टि से देख रही हो। दोनों मनोकामनाएं, दो वर, उस नागिन की दो जीभें हैं और दोनों वरदान दांत है, वो काटने के लिए <clears throat> मर्मस्थान देख रही हैं। अब तुलसीदास कह रहे हैं कि अभी भी राजा दशरथ होनहार के कारण इसे कामदेव की क्रीड़ा समझ रहे हैं और कुछ नहीं समझ रहे। मतलब <clears throat> Kaikeyi के मन के अंदर जो स्थित इस दुर्बुद्धि या दुर्गुण क्या है, अभी तक राजा समझ नहीं पाए हैं। इसके बावजूद भी दशरथ बता रहे हैं कि बार-बार कहते हैं कि हे सुमुखी, हे सुंदर नेत्रों वाली, हे कोयल की सी मधुर बोली वाली, हे हाथी की सी चाल वाली, मुझे अपना क्रोध का कारण तो कम से कम सुनाओ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।